Good morning दोस्तों, मेरा नाम Sandeep Kumar Reddy from Ingenious Competitive Training Academy. आज हम डिस्कस करेंगे RRB NTPC के संबंधित जो भी फोर्थ पार्ट है दोस्तों। हमने अप टू पार्ट थ्री डिस्कस किया है, प्लेलिस्ट में जाकर चेक कर सकते हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं। जो भी सवाल आए थे जनवरी और फरवरी में उनके बारे में डिस्कस करेंगे। सबसे पहले चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया कौन थे पोस्ट इंडिपेंडेंस, यानी इंडिपेंडेंस के बाद, वो है एच जे कानिया। और अभी आज के टाइम पे अरविंद बोबड़े है दोस्तों। फातिमा बीवी सबसे पहला वुमेन जज ऑफ सुप्रीम कोर्ट है दोस्तों। एसएमटी का फुल फॉर्म पूछा गया है जो कि सिंपल मेल ट्रांसफ़र प्रोटोकॉल होता है। और नेफ्ट यानी NEFT national electronic fund transfer होता है, जो कि हम लोग जानते हैं एनईएफटी करते हैं ट्रांजैक्शंस। ह्यूमन सलाइवा, अपना जो सलाइवा है वो छः से लेके छः डेसिमल पाँच के बीच में होता है, potential of hydrogen. Human tears, अपना आंसू सात से लेके आठ आठ डेसिमल पाँच में बीच में होता है। स्वीडन कैपिटल पूछा गया है, स्टॉकहोम है दोस्तों। विडो रीमैरिज जो एक्ट है 1856 में इसको लागू किया गया है। ईश्वर चंद्र विद्यासागर जो कि इसको फॉर्मुलेट किया है। सती एक्ट जैसे कि आप जानते हैं विलियम बेंटिक ये सती एक्ट को लेके आया था। और राजा राममोहन राय जो कि इंडिया में इंडियन जो सपोर्ट इसको किया है, 1829 में इस एक्ट को लागू किया गया था। व्हेन वाज डीमोनेटाइजेशन डिक्लेयर्ड, जैसे कि 8 नवंबर शाम में 8 बजे 2016 को नरेंद्र मोदी डीमोनेटाइजेशन को डिक्लेयर किया था। 15 finance commission chairman, fifteenth finance commission जो चेयरमैन है एन के सिंह है दोस्तों। और न्यूट्रॉन डिस्कवर करने वाला साइंटिस्ट जेम्स चाडविक। और आप लोगों को हर इंसान का जो भी खोज किया है उनके बारे में आपको पता होना ज़रूरी है। और ऑक्सीजन का कौन इन्वेंट किया, हाइड्रोजन, नाइट्रोजन, इन सब चीज़ों के बारे में आपको पता होना इम्पॉर्टेंट है। एटीन्थ ग्रुप ऑफ एलिमेंट जो कि नोबल गैसेस होता है, जो कि एटीन्थ ग्रुप बिलोंग करते हैं, ये zero valence group of elements कहते हैं, इनर्ट गैसेस भी कह सकते हैं। विलियम रामजे जो साइंटिस्ट इसको खोज करने वाला। 1973 में टाइगर प्रोजेक्ट इंडिया में शुरू हुआ था। सबसे पहला ओल्डेस्ट टाइगर रिजर्व जो कि जिम कॉर्बेट है दोस्तों, बंगाल टाइगर वहाँ पे आप देख सकते हैं उन पार्क के अंदर। ये उत्तराखंड में उपस्थित है इस टाइगर पार्क। और टाइगर डे जो मनाया जाता है 21 जून को। और कुल पॉपुलेशन ऑफ टाइगर जो है आज के टाइम पे ट्रिपल हो चुका है because of this tiger project, क्योंकि हमारा बंगाल टाइगर जो है, रॉयल बंगाल टाइगर अपना नेशनल एनिमल ऑफ इंडिया।
सांबार लेक जो कि लार्जेस्ट साल्ट वाटर लेक है दोस्तों, ये आप राजस्थान में Jaipur is the capital of Rajasthan, ये आप वहाँ पे देख सकते हैं। रामघर लेक जो कि जयपुर में है दोस्तों। सिटी ऑफ लेक्स किसको कहते हैं? उदयपुर जो कि राजस्थान में है, इन्हीं शहर को हम लोग सिटी ऑफ लेक्स कहते हैं। सबसे स्वीटेस्ट लेक जो है देबूर लेक है दोस्तों, यहाँ आप देख सकते हैं राजस्थान में जय समंधन लेक भी कहते हैं, वहाँ पे आप देख सकते हैं देबूर लेक। गोविंद सागर वल्लभ पंत लेक एक ऐसा आर्टिफिशियल लेक है, जीबी गोविंद सागर वल्लभ पंत लेक जो कि उत्तर प्रदेश में है, सबसे बड़ा आर्टिफिशियल लेक है दोस्तों। फ्रेश वाटर लेक जम्मू में आप देख सकते हो, उलार लेक कहते हैं इसको। The lake converted into pink colour recently जो कि लोनार लेक है दोस्तों, जो कि महाराष्ट्र में है, वो आज के टाइम पर वो पिंक में कन्वर्ट हो चुका है। First presidency nuclear reactor in India अभी तक नवंबर 2020 तक कितने हैं? अभी 22 है दोस्तों। इनसैट वन ए लॉन्च किया गया था 10 अप्रैल 1982 को। ये कम्युनिकेशन पर्पस के लिए सबसे पहले लॉन्च करने वाली सैटेलाइट है दोस्तों, INSAT one A. Forty second communication satellite जैसे कि सतीश धवन स्पेस सेंटर से ये वहाँ से इसको लॉन्च किया गया था। फाउंडर ऑफ स्पेस टेन जो कि एलन मस्क है दोस्तों, इसका जो फाउंडर है स्पेस एक्स का। और पहला राजीव गांधी खेल रत्न अवार्ड किसको मिला है? ये काफ़ी लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड कह सकते हैं स्पोर्ट्स फील्ड में, विश्वनाथन आनंद को जो कि चेस के लिए दिया गया है। अब्दुल कलाम आइलैंड जिसको हम आज के टाइम पे व्हीलर आइलैंड भी कहते हैं, ये आप ओडिशा में देख सकते हैं। Thumba equatorial rocket launching centre आप केरल में है दोस्तों आज के टाइम पे। श्रीहरिकोटा रॉकेट लॉन्चिंग सेंटर जो है श्रीहरिकोटा में, ये आंध्र प्रदेश में उपस्थित है दोस्तों। और इसरो यानी इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन 1969 में इसको स्थापना की गई थी। बेंगलुरु जो है इसका हेडक्वार्टर्स है दोस्तों। Potential of hydrogen value of toothpaste जो कि सिक्स डेसिमल एट थ्री से लेके टेन डेसिमल फाइव के बीच में आप देख सकते हैं। यहाँ पे सीईओ ऑफ आईबीएम आपका अब्रिवेशन पता होना चाहिए, बिजनेस मशीन्स होता है अरविंद कृष्णा आज के टाइम पे। ब्रांड एम्बेसडर बीएसएनएल का रिसेंटली जो बनने वाली जो लड़की है वो मेरी कॉम जो कि बॉक्सिंग में काफ़ी फेमस है दोस्तों। जिजिया टैक्स आप जानते हैं, जहाँ पे जो कि महेश दास बीरबल अबॉलिश्ड बाय अकबर, जैसे कि उन्होंने उस टाइम पे एडवाइस दिया था अकबर को, जो कि महेश दास कहते हैं, बीरबल का नाम दूसरा महेश दास है, जिन्होंने एडवाइस किया था अकबर को, जिसकी वजह से जो जजिया टैक्स है उसको अबॉलिश कर दिया गया है। Official languages are there in India, कितने हैं कुल मिला के 22 देख सकते हैं दोस्तों हम लोग आज के टाइम पे। अलीगढ़ यूनिवर्सिटी जो है एस्टैब्लिश किया गया था 1875 में। पहला न्यूटन्स लॉ जो है उसको हम लॉ ऑफ इनर्शिया भी कहते हैं, और अलग अलग लॉज है, तीन लॉज है दोस्तों। यंगेस्ट नोबेल प्राइज़ विनर आज के टाइम पे मलाला यूसुफज़ई, जो कि कैलाश सत्यार्थी के साथ साथ इसको ये नोबेल पीस प्राइज़ अवार्ड दिया गया है। आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताएंगे मलाला यूसुफज़ई कहाँ से बिलोंग करती है, किस देश से। इंडिया आफ्टर गांधी Book written by, जैसे कि एक किताब है दोस्तों इंडिया आफ्टर गांधी, इस किताब को लिखने वाला रामचंद्र गुहा है दोस्तों। अगला आईएसपी का फुल फॉर्म पूछा गया जो कि इंटरनेट सर्विस प्रोवाइडर कह सकते हैं। Who led the Khilafat movement, जो कि अली ब्रदर्स, जो कि मोहम्मद एंड शौकत अली, दोनों भाई दोनों भाई है दोस्तों, जिन्होंने खिलाफत मूवमेंट की स्थापना की गई है। ऑल इंडिया खिलाफत कॉन्फ्रेंस जो कि हेल्ड किए थे दिसंबर 1919, जो कि हेड आज के टाइम पे गांधी जी कह सकते हैं उस टाइम पे, जो भी 1919 में इस मूवमेंट का। 1917 में इंपॉर्टेंट हिस्टोरिकल मूवमेंट जो कि चंपारण सत्याग्रह कह सकते हैं, ये चंपारण जो है बिहार में उपस्थित है दोस्तों। इसी को हम लोग इंडिगो रेवोल्यूशन भी कहते हैं या तीन कतिया सिस्टम भी हम कह सकते हैं। 1918 के अंदर अहमदाबाद मिल्क स्ट्राइक हुआ था और 1920 में चित्तरंजन दास, इसी को दूसरा नाम है देशबंधु कहते हैं, और नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट में ये प्रेजेंट थे। और 1920 में देखिए 17, 18, 19, 20 का हर लिंक आपको पता होना अनिवार्य है। नेशनल यूथ डे कब मनाया जाता है? ट्वेल्थ जनवरी। ये स्वामी विवेकानंद की वजह से उनकी बर्थ एनिवर्सरी पे हम नेशनल यूथ डे मनाया जाता है। इंटरनेशनल यूथ डे जो कि इंटरनेशनल वाइज 12 अगस्त को मनाया जाता है दोस्तों। देखिएगा क्या अंतर है, इंडिया में अगर देखा जाए नेशनल जो कि हम लोग विवेकानंद की वजह से उनकी बर्थ एनिवर्सरी से वर्ल्ड में अगर देखा जाए इंटरनेशनल यूथ डे 12 अगस्त को दोस्तों। Which is the oldest port, Kolkata का सबसे पुराना पोर्ट है दोस्तों। बिगेस्ट और बिजिएस्ट पोर्ट जो कि आज के टाइम पे king of Arabian Sea busiest port in India जो कि मुंबई पोर्ट कह सकते हैं, जिसका दूसरा नाम है नवा शेवा पोर्ट भी कहते हैं। ये नेचुरल हार्बर है दोस्तों। मरमगांव पोर्ट जो कि गोवा में उपस्थित है, वहीं पर आप मांडवी रिवर देखने को मिलेगा। और एर्नो एन्नोर जो है कामराजन कह सकते हैं, ये आप तमिलनाडु में है, जो कि हम लोग एन्नोर पोर्ट या कामराजन पोर्ट। हल्दिया पोर्ट जो कि लैंड लॉक्ड हार्बर है दोस्तों, ये कलकत्ता में आप देख सकते हैं। ट्यूटिकोरिन जो कि वीवो चिदम्बरम पोर्ट भी कहते हैं, तमिलनाडु में उपस्थित है दोस्तों। और सबसे सेकंड बिजिएस्ट पोर्ट जो कि इंडिया में चेन्नई पोर्ट है दोस्तों, सबसे पहला आप मुंबई लिख सकते हैं। Hydel highest tidal port in India जो कि गुजरात में है, कांडला पोर्ट कह सकते हैं, ये जहाँ पे हाईएस्ट टाइडल पोर्ट कह सकते हैं। और इसी कांडला को हम लोग दीनदयाल पोर्ट भी कहते हैं। Maximum ports are located in the world जो कि चाइना के अंदर सबसे ज़्यादा पोर्ट्स देख सकते हैं दोस्तों। The biggest port in the world जो कि शंघाई में है और चाइना के अंदर आप देख सकते हैं। Brand ambassador of La Liga doctor trust Rohit Sharma आज के टाइम पे 2020 में राजीव गांधी खेल रत्न अवार्ड भी इसको दिया गया है, जिन्होंने आज के टाइम पे brand ambassador of La Liga इस डॉक्टर ट्रस्ट का आज के टाइम पे ये ब्रांड एम्बेसडर है दोस्तों। Another name of Dhola Sadiya bridge Assam and Arunachal Pradesh on the river Lohit river के ऊपर आप देख सकते हैं। ये जो लोहित रिवर है ये ट्रिब्यूटरी ऑफ ब्रह्मपुत्रा दोस्तों, जो कि ब्रह्मपुत्रा इंडिया से नहीं बाहर से ऑरिजिनेट होकर असम के थ्रू निकलता है। और यहाँ पे जो है दोला सदिया ब्रिज जो कि आप असम और अरुणाचल के बीच में ये ब्रिज बनाया गया है, ये भूपेन हजरिका आप जानते हैं, इसी का दूसरा नाम है इस ब्रिज का दोला सदिया ब्रिज का दूसरा नाम है भूपेन हजारिका। ब्रह्मपुत्रा जो है अरुणाचल और असम से ही पास होता है, सिर्फ ये दो स्टेट से पास होता है और सीधा बे ऑफ बंगाल में मिल जाता है। भारत रत्न अवार्ड जो है प्रणब मुखर्जी को दिया गया है और नाना जी भूपेन हजारिका इस भारत रत्न को मना कर दिया है। सबसे पहला person to refuse Bharat Ratna जो है मौलाना अबुल कलाम आज़ाद, जो कि पहला एजुकेशनल मिनिस्टर आज के टाइम पे इंडिया में, जिन्होंने भारत रत्न को तिरस्कार किया है। और आपको पता होना ज़रूरी है, एजुकेशन डे जो है इसी के बर्थ एनिवर्सरी पे हम लोग मनाया जाता है। अगला देखिए दोस्तों, 1974 में सबसे पहला भारत रत्न अवार्ड जो कि हम लोग सर्वेपल्ली राधाकृष्णन को दिया गया है और साथ में राजा जी यानी राजगोपालचारी सर सी वी रामन को ये अवार्ड घोषित किया गया है 1954 में। सबसे टोटल अवार्ड रिसीव्ड अभी तक जिन्हों जिनको मिला है फोर्टी एट लोगों को मिला है और पांच वुमेन है, इंदिरा गांधी, अरुणा आसफ अली जिसको queen of quit India movement कहते हैं अरुणा आसफ अली को, और एम एस सुब्बलक्ष्मी, लता मंगेशकर और मदर तेरेसा। ये जो पांच वुमेन लोगों को ये अवार्ड दिया गया है भारत रत्न। आपको पता होना ज़रूरी है इनमें से किसको भारत रत्न अवार्ड नहीं मिला, ऐसे सवाल आएगा, आपको यही बताना है। गूगल ऑफ सीईओ आज के टाइम पे अल्फ़ाबेट सीईओ भी कहते हैं सुंदरम पिचाई, जो कि तमिलनाडु से बिलोंग करता है दोस्तों। जलियांवाला बाग इंसिडेंट जो हुआ था, काफ़ी लोग तक, तकरीबन 379 लोग मौत हो गई थी। ये नाइनटीन सॉरी थर्टीन अप्रैल 1919 में ये हादसा हुआ था। और देखिए दोस्तों, बृहदीश्वरा ग्रानाइट टेम्पल जो कि तंजावुर एंड तमिलनाडु में, ये आप देख सकते हैं। राजराज चोला जो कंस्ट्रक्ट किया था तमिलनाडु में, ये राजराजा चोला जो है कंस्ट्रक्ट किया गया है और राज ये लोग कंस्ट्रक्ट किया है तमिलनाडु को। और गंगो गंगई कोंडा चोलापुरम जो कि राजेंद्र वन जो है गंगई कोंडा चोलापुरम को कंस्ट्रक्ट किया है। चोला किंगडम सिंबल उनका पोचिंग टाइगर है दोस्तों। और चेरा किंगडम का बो एंड एरो, देखिए चोला पोचिंग टाइगर है और चेरा जो कि बो एंड एरो होता है। मालिक कफूर जो कि अलाउद्दीन खिलजी का कमांडर है दोस्तों, जिन्होंने साउथ इंडिया पे इन्वेड किया था, मालिक कफूर इन्होंने इन्वेड किया था, ये अलाउद्दीन खिलजी का कमांडर है। शेड्स ऑफ सैफरन ये जो किताब का आतर शबा नक शबा नकवी जो कि जम्मू एंड कश्मीर का टॉप प्रोड्यूसर है दोस्तों, ये शबा नकवी। ये हम लोग देख सकते हैं एक जो शेड्स ऑफ सैफरान एक किताब का जो लिखने वाली वो जो शबा नकवी है। और जम्मू एंड कश्मीर आज के टाइम में सबसे ज़्यादा सैफरान प्रोड्यूसर कह सकते हैं। अगला देखिए दोस्तों, इसरो जो कि Indian Space Research Organisation launch किया रिसेंटली हंड्रेड सैटेलाइट 2018 में, कार्टो सैटेलाइट कह सकते हैं, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस सैटेलाइट्स इन्होंने दो सैटेलाइट इन्होंने लॉन्च किया था। और आपको इसरो का जो हेडक्वार्टर्स है बेंगलुरु में उपस्थित है दोस्तों। इनसैट कम्युनिकेशन एंड डिजास्टर जो कि फोर्टी सेकंड नंबर्स लॉन्च किया गया है। International dance day is celebrated कब? ट्वेंटी नाइन्थ अप्रैल को सेलिब्रेट किया गया है। World health who attended the second round table conference आज के टाइम पे गांधी जी दोस्तों। Doctor B R Ambedkar attended all of them, जो कि सरोजिनी नायडू भी उस टाइम पे प्रेजेंट थे। और मोहम्मद अली जिन्ना जो कि आप जानते हैं दिल्ली पैक्ट में ये गांधी के साथ गांधी इरविन पैक्ट में 1931 में हुआ था और ये पूना पैक्ट भी उन्हीं के प्रेजेंस में हुआ था। और देखिए दोस्तों गांधी अंबेडकर जो कि पूना पैक्ट 1932 में जो हुआ था, इन दोनों के बीच में समझौता हुआ था। और साथ में 14 पॉइंट्स ऑफ जिन्ना आप जानते हैं जो कि 14 पॉइंट्स उन्हें फॉर्मुलेट किया था, कौन? जिन्ना। और एल I F O का फुल फॉर्म देख सकते हैं, लास्ट इन फर्स्ट आउट का अब्रिवेशन है दोस्तों। एच टी एम एल यानी हाइपरटेक्स्ट मार्कअप लैंग्वेज होता है कंप्यूटर टर्मिनोलॉजी में। एच टी टी पी यानी हाइपरटेक्स्ट ट्रांसफर प्रोटोकॉल होता है। सबसे पहला इंडियन एम्पायर इन हिस्ट्री जो कि मौर्यन एम्पायर, जो कि आज के टाइम पे चंद्रगुप्त मौर्य दोस्तों, अब आपको पता होना ज़रूरी है। श्री गुप्ता जो कि गुप्ता डायनास्टी का फाउंडर है, और शुंगा डायनास्टी जो कि पुष्यमित्र शुंगा जो कि founder of this Shunga dynasty, और पुष्यभूति और वर्धना डायनास्टी प्रभाकर वर्धना दोस्तों, और श्री गुप्ता को चंद्रगुप्ता वन भी कहा जाता है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, चेक कर लीजिएगा। अब फोर्ट विलियम जो कि आप जानते हैं ये आप कोलकाता में है, ये सबसे पुराना ओल्डेस्ट म्यूजियम कह सकते हैं Fort William. Saint George Fort ये कहाँ पर उपस्थित है? ये चेन्नई में है दोस्तों, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ये सब चीज़ें आप याद रखिएगा। Which was the first state established on a linguistic basis, जो कि आंध्र प्रदेश को 1956 में ये लिंग्विस्टिक बेसिस में इसको डिवाइड किया था। स्टेट रीऑर्गेनाइज्ड एक्ट के हिसाब से लिंग्विस्टिक कमीशन उस टाइम पे जेवीपी यानी जवाहर वल्लभ भाई पटेल एंड पट्टाभी सीतारामैया उनकी कमिटी से, जेवीपी कमिटी से फजलालाल कमीशन की वजह से उस टाइम पे ये फॉर्मुलेट किया गया है। देना बैंक और विजया बैंक जो कि मर्ज किया गया आज के टाइम पे बैंक ऑफ बड़ौदा के अंदर। सी ए फुल फॉर्म पूछा गया है, सिटीजनशिप अमेंडेड अमेंडमेंट एक्ट है दोस्तों, जो कि सिंगल सिटीजनशिप होता है। Part two citizenship act 1955 implemented, amended for कितनी बार? 6 टाइम्स। लास्ट टाइम जो अमेंडमेंट हुआ था 2019 में। आठवां secretary general of United Nations organisation जो कि आज के टाइम पे बन की मून है दोस्तों। पेप्सिन एंजाइम is located कहाँ पे आप देख सकते हो, ये पेप्सिन एंड रेनिन आप स्टमक एसिड के अंदर देख सकते हैं। ट्राई का फुल फॉर्म यानी telecom regulatory authority of India होता है, जो कि आज के टाइम पे हेडक्वार्टर्स कहाँ पर है? दिल्ली में है दोस्तों। सबसे पहला नोबेल प्राइज़ इन लिटरेचर जो कि सली प्रदोमई 1901 में इनको नोबेल प्राइज़ दिया गया है लिटरेचर में, जो कि इंडिया में जैसे कि हम लोग रविंद्रनाथ टैगोर है दोस्तों। सी एस एस फुल फॉर्म पूछा गया, कैस्केडिंग स्टाइल शीट होता है। इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड आज के टाइम पे टोटल मेंबर्स कितने हैं? 190 हैं। अंडोरा रिसेंटली ज्वाइंड, इसके अंदर ऐसा देश है जो कि ज्वाइन करने वाली, जो कि अंडोरा दोस्तों, इसका जो हेडक्वार्टर्स I am F की वाशिंगटन डीसी में देख सकते हैं। Kristalina Georgieva is the director आज के टाइम पे।
बहुत ही इंपॉर्टेंट है। आज के टाइम पे इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड का डायरेक्टर कौन है? Kristalina Georgieva. Which country is not a permanent member of United State Council? आज के टाइम पे इंडिया अभी भी मेंबर नहीं है दोस्तों। ये खुल हम लोग चौथा पार्ट डिस्कस किया, अगला हम डिस्कस करेंगे पांचवा पार्ट। चलिए इस पंद्रह मिनट में मैक्सिमम हम आपको हंड्रेड बिट्स देने की कोशिश की है। Thank you, have a good day, have a great life. मुझे लगता है कि थोड़ा सा स्पीड है, आप स्लो कर लीजिए और बाकी पार्ट्स हम आपको बताएंगे, काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेगा आप एग्जामिनेशन के लिए। Have a good day, have a great life.